Hello friends, welcome to our channel आज discuss करेंगे group by clause को group by clause होता क्या है, कैसे काम करता है, किन सिनेरियो में हमें group by clause की requirement होती है और actual में, real word में हम किस तरीके से group by clause को use करके अपने real word scenarios को solve कर सकते हैं ये सब कुछ देखने वाले हम आज की वीडियो में तो सीधे चलते हैं अपने topic की ओर तो सबसे पहले हम बात करते हैं group by clause होता क्या है जैसे आप यहां देख सकते हैं group by clause के आगे मैंने लिखा है grouping rows having same values in specified columns तो इसका क्या मतलब है grouping rows having same values तो let's suppose यहां पर एक example के लिए मैं एक color column ले लेता हूँ और उसके अंदर color के अंदर कुछ इस तरीके से red, green, red, blue, green कुछ इस तरीके से मेरे पास values present थी अब अगर मैंने इस color column के ऊपर group by को apply कर दिया मान लीजे मैंने इसके ऊपर group by को apply किया है तो होगा क्या यहां पर मेरे groups बन के आ जाएंगे मेरे पास सारे यहां पर जैसे आप values देख सकते हैं डिस्टिंक में red है, green and blue है तो होगा क्या एक group मेरा बन जाएगा red का, एक बन जाएगा मेरे पास green का और एक group बन जाएगा मेरे पास blue का तो इस तरीके से इन values के groups बन जाएंगे आप finally होता क्या है group by आपको groups बना के देता है उसके बाद आपको माली जीए count करनी है कितने red की values है कितने green की values है तो हम क्या करते हैं generally aggregate functions को use करते हैं तो group by के बाद group करने के बाद हमारा purpose होता है कि aggregate functions को apply करे और अपने answers को derive करे किस तरीके के answer derive होता है जैसे sum का use करके हम total sales निकाल सकते हैं average का use करके average sales निकाल सकते हैं तो count का use करके count निकाल सकते हैं total count जैसे red की कितनी value थी green की कितनी values थी इस तरीके से हम count का aggregate function का use करके in values के count को identify कर सकते हैं तो ऐसे multiple scenarios को cater करने के लिए हमारे पास aggregate functions होते हैं and let me tell you friends from my personal experience कि यह जो aggregate function होते हैं यह data analytics में बहुत काम करते हैं क्योंकि इनकी help से आप trends को identify कर सकते हैं profits को, sales को इन सारी चीजों को identify कर सकते हैं analyze करके आप decision making कर सकते हैं तो बहुत important होते है aggregate functions और aggregate functions अगर important है तो इसके साथ समझने वाली बात यह है कि group by तो हमारा important obviously हो ही जाता है तो यहाँ पर group by जो है और जो हमारे aggregate functions है वो hand in hand चलते हैं अब यह तो एक basic रहा group by clause का यहाँ पर समझने वाली बात एक और आती है कि group by जो हमारा clause होता है it can be based on single column और multiple columns तो group by हमें single column का जैसे हम पर एक colour column का group by कर रहे थे ऐसे हम single column का भी कर सकते हैं multiple columns का भी group by कर सकते हैं case देख लेते हैं आपने group by का scenario को देखते हैं कहां हम यूज़ कर सकते हैं तो मैंने क्या किया है एक table यहाँ पर बनाई हुई है आप लोगों को मैं टेबल का स्ट्रक्चर सबसे पहले दिखा देता हूं तो तो इस आवर ग्रूब बाई डेमो मैंने एक स्टेशनरी एक पर मेरे को टेबल का स्ट्रक्चर देखना होगा क्या है स्टेशनरी शॉप एक स्टेशनरी शॉप और मुझे डेटाबेस का रेफ्रेंस भी लेना पड़ेगा यहां पे तो तो यहां पे आप देख सकते हैं थोड़ा सा स्मॉल कर देता हूं मेरे पास अपना जो टेबल का स्ट्रक्चर था स्टेशनरी शॉप एक टेबल थी मेरे पास जिसके अंदर स्टेशनरी शॉप के अंदर आइटम्स के डीटेल्स थे तो अभी के लिए एक्जामपल को सिंपल रखने के लिए मैंने क्या किया है यहां पे केवल एक सिंगल आइटम की बात की है तो जैसे आप यहां देख सकते हैं मैंने किवल एक ही आइटम को यहां consider किया है pen को तो हमारे पास pen की details है pen के different colors थे जैसे red color के pen थे green color के pen थे blue color के pen थे different colors के pen थे मेरे पास इस stationery swap में let's suppose koma abc stationery shop थी इसके पास blue color के pen थी तो यहां पर क्या चीज हमें समझ ली है कि इस जो हमारा ABC stationary shop थी इसको अपने count का idea नहीं था कि उसके पास अभी कितने red color के pen थे कितने green color के pen थे और कितने blue color के pen थे ताकि वो कोई decision ले पाता तो अभी के केस में क्या था एक requirement आई मेरे पास that is the requirement that to identify और इस तरीके लिख सकते हैं to identify count of different color pens तो different color के pen के count को identify करना था अब यह जो ABC stationary shop थी इसको काफी confusion था कि मैं output को कैसे derive करूं यहां पर तो उसके लिए क्योंकि इसके पास pens की inventory है तो इसको यह देहने के भी किस तरीके से कितने color के कितने pen हैं कि red color के इसके पास कितने pen हैं green color के कितने और blue color के कितने हैं तो यहां पर इसको क्या किया इसने क्या किया एक let's suppose एक query इसको इसने run करी जिसके अंदर इसके पास group भाय था और एक aggregate function count था आप किस तरीके से यह output derive करेगा उसको देखते हैं आपको question समझ आ गया है to identify count of different color fans output देखते किस तरीके से यह ABC stationary shop वाला यहाँ पे derive करता है इसको clear कर देते हैं इसको तोड़ा drag करके नीचे ले आते हैं अब यहाँ पर यह क्या करने वाला है stationary shop वाला यह क्या करेगा आपने हमारे group by क्योंकि मैंने आपको बताया था group by क्या करता है groups create करता है और यहाँ पर उसे count perform करना है यानि count करना है different color के pens का तो सबसे पहले उसके पास different color के groups का तो पता होना चीह है let's suppose let's suppose सबसे पहले वो क्या करेगा red color के pens को एक साथ ले लेगा blue color के pens को एक साथ ले लेगा and green color के pens को एक साथ ले लेगा and finally इस पे क्या करेगा count इनका apply करेगा count इनके उपर count apply करेगा या counting करेगा और उसके बाद ही उसके पास different color के pens के count आप आएंगे तो same logic जैसे हमने यहां देखा सबसे पहले उसे groups बनाने है और फिर उसको count करना है same funda हम अपने MySQL में use करने वाले हैं हम क्या करेंगे groups बनाएंगे और फिर count aggregate function को apply कर देंगे count निकालने के लिए कितने color के कितने pens हैं तो यहां हम क्या कर रहे हैं let's suppose हम group by कर देंगे color के basis पे यह perfect हो गया है हम अरे पास color के basis पे group by कर दिया है हमने and यहां पे हम color column को लेंगे और count कर देंगे हम item unique की help से item unique code यह हम यहां लिख देंगे as total count और इस तरीके से क्या होगा यहां पे एक बर मैं इस query को run करता हूं तो आप देख सकते हैं इसको थोड़ा समय ड्रैकर करके उपर ले आता हूं तो red green blue हरे color के कितने pens हैं यहां पर reflect हो गए तो मैंने simply किया क्या यहां पर मैंने group by कर दिया color को यानि मुझे color के basis पर red के कितने हैं green के कितने blue के कितने हैं उसके basis पर groups बनाने हैं ठीक है पहला काम खतम कर दिया group by के help से मैंने groups बना लिए एंड उसके ऊपर जब मेरे पास groups हैंडी थे जब मेरे पास यहां पर groups हैंडी हो गए जब मेरे पास red के green के blue के groups हैंडी हो गए फिर मैंने क्या किया count aggregate function this is our aggregate function यह हमने apply किया और हर एक color के कितने पैंस ते उनका count identify कर लिया तो यह बहुत ही important आप लोगों को concept clear हुआ होगा कि किस तरीके से पहले groups बने group है और उसके बाद count aggregate function का यूज करके हमारे stationary shop owner ने identify कर लिया कि किस pen की कितनी inventory थी अब उसको fair bit of idea हो चुका है कि उसकी कितनी inventory है आगे जब हम having clause को discuss करेंगे तो देखेंगे कि क्या कोई री लगाएगा identify करने के लिए कि उसके inventory कि spend की कम हो गई है तो रीफिल हो जाए वो लॉजिक अभी हम बाद में देखेंगे having clause जब discuss करेंगे अभी के लिए आप यह देख लीजिए count आगे निकल के आ गया है हर एक different color के pens का अब क्या होगा यह हमारा basic हमने group by demo देखा अगर आपको इसमें advance देखना है तो उसके अंदर हम क्या कर सकते हैं कि अगर हम group by के अंदर multiple columns लिख देते हैं यहां पे तो वो do column के basis पे महां पे grouping हो रही है तो let's suppose यह तो जैसे अब ही हम यहां लिख देते हैं it's like a grouping based on single column let's suppose अगर हम एक थोड़ा advance scenario discuss करते हैं जिसके अंदर हम क्या कर रहे है multiple columns एक से ज्यादा column के basis पे grouping कर रहे हैं यहां पे grouping based on multiple columns तो अभी के लिए मैं क्या करूंगा अपनी एक मैंने sales data table बनाई हुई है उसको आप लोगों को दिखाता हूं और उसकी help से आप लोगों को दिखाऊंगा कि हम इस तरीके से multiple columns के basis पे ग्रूपाय परफॉर्म कर सकते हैं तो अगर मैं इस query को अगर मैं इस query को यहां रन करता हूं तो यह मेरे पास एक sales data table बनी हुई है बहुत ही basic सी table है ऐसा कुछ complex नहीं है यहां पर product करके column है कौन-कौन से product sale हुए है region किस-किस region में वो sale हुए है sales representative गिवन है हमारे जिन्होंने sell किया date किस date को sell हुए है कितने quantity sold हुई है और कितना revenue हुआ है उनकी selling से तो इस तरीके से data हमारे पास given है अब हम क्या करने वाले है हम अपने product और region इन दोनों कॉलम की help लगने वाली है और quantity sold यह तीन कॉलम हमारे यहां यूज होने वाले है region product and quantity sold देखते हैं किस तरीके से हम कोई रही लिख सकते हैं तो सबसे पहले यहां पर मैं क्या करूँगा अपना region कॉलम ले लूँगा and product और grouping भी मिरको इनी के basis पर करनी है क्योंकि किस region में कितने product हुए है उसके लिए मिरक पास यहां पर हम region लिख देंगे and product perfect and इसके बाद हम क्या करेंगे यहां पर sum कर देंगे quantity तोल्ड पर और इसके लिए हम यहां पर as total quantity तोल्ड इस तरीके से हम इसको एलियस देंगे और यहां पर हमने group लिखा था इसको group आये देना पड़ेगा तो यहां पर आप देख सकते हैं मैंने पहले जैसे पहले जब हम discuss कर रहे थे inventory office stationary shop वहां पर मैंने single color column के basis पर ग्रूप आय किया था अगर आप लोगों को इसको थोड़ा से देखते हैं तब से पहले लोस एंजलिस के अंदर किस प्रॉड़क्ट के कितनी सेल हुई है वह आ गई है फिर बॉस्टन के अंदर किस प्रॉड़क्ट के basis पे हम group by कर सकते हैं उस demo purpose के लिए मैंने यह table बनाई हुई है तो अब देख सकते हैं सैंट फ्रैंसिसको रीजन के अंदर किस प्रॉड़क्ट के कितने quantity प्रॉड़क्ट सोल्ड हुए ऐसा कुछ रिक्वार्मेंट हाई तो रीजन और प्रॉड़क्ट दो कॉलम्स थे हमारे पास तो दोनों को गुरूबबाय में में मेंशन करना होगा इस तरीके से आप यहां देखा यहां पर हमने आउटपुट डिराइब कर लिया टोटल कॉंटिटी सोल्ड फॉर डिफरेंट प्रॉड़क्ट इन इस स्पैसेफिक रीजन तो यहां पर समझना बहुत इंपॉटेंट है कि ग्रूप आइको किस तरीके से हम यूज करते हैं ग्रूप्स क्रिएट करने के लिए और जब हमारे पास ग्रूप्स आ जाते हैं उसके बाद उस ग्रूप में हम क्या करते हैं अपना अग्रिगेट फंक्शन अप्लाई करते हैं तो इस केस में क्या किया हमने अपना ग्रूप बना लिया रीजन और प्रॉड़क्ट के बैसि यह हमारे पास groups बन के आगे and उसके बाद मैंने क्या किया aggregate function यहाँ पर apply कर लिया this is our aggregate function यह हमने यहाँ पर apply कर लिया on this group और हमने total quantity जो sold हुई है वो identify कर लिए so this is all about group by clause मुझे उमीद है group by clause आपको समझ आया होगा आगे चलके हम having clause को देखेंगे और देखेंगे किस तरीके से having clause use होता है तो अब एक बार हम अपने having clause को देख लेते हैं so having clause में यहाँ पर mentioned है it is used when we work on aggregated data तो अभी जब हम थोड़ी जब पहले group by को discuss कर रहे थे जब हम अपने group by clause को discuss कर रहे थे तो वहाँ हमने यही देखा जाके group by की help से हम अपने data को aggregate ही करते हैं जैसे यहाँ पर हमने देखा था कि हमारे पास एक color column था और color column के अंदर different values थी जैसे red, green, blue इस तरीके से multiple values given थी तो हम क्या कर रहे थे group by इस जब हमने इस column color column पर apply किया तो हमने red के groups मना लिये हमने green का group बना लिया और हमने blue का group बना लिया तो basically हमने red के data को aggregate कर लिया green के data को aggregate कर लिया और blue के data को aggregate कर लिया था यहाँ पर groups बना के अब जब हमारे पास aggregated data आ जाता है तो हम aggregate data को अगर हमें filtering करनी है अगर मेरे इस aggregated data पे अगर मुझे इस aggregated data पे filtering करनी है तो मैं यूज करता हूँ अपना having clause it is as important as that मैं having clause का use तब करूँगा जब मेरे को filtering करनी है अपने aggregated data पे तो मेरे पास aggregate data हो गया है मेरा aggregated data पे अब मुझे filtering अप्लाई करनी है तो मैं use करूँगा having clause तो यहाँ पर यही मैंने बात लिखी हुए used when we work on aggregated data तो जब मेरा aggregated data आ गया है तो उस पर filtering perform करनी है using having clause यहाँ पर मैंने एक important pointer लिखा है यह समझना भी बहुत ज़रूरी है कि where and having में क्या difference है जनरली interviewer इस तरीके के question बहुत पूछ लेता है हमसे interviewer हमसे इस तरीके question काफी पूछता है कि where and having में क्या difference है दोनों filter के लिए ही use होता है records को filter करते है अगर बात आती है before grouping जब हमने aggregation perform नहीं करी है individual rows, row by row basis पर अगर filtering हो रही है तो हम use करते हैं अपने where clause को row level अगर हमारी filtering हो रही है तो हम use करेंगे where को अभी हमने aggregation perform नहीं की है बहुत important है aggregation perform नहीं की है where clause aggregation perform कर ली है after grouping अपने aggregation perform कर ली है तब हम use करेंगे having clause तो aggregation से पहले where clause aggregation के बाद जब हमारी पास aggregated data है उस पे हमें filtering करनी है aggregated data पे यहाँ पे समझने वाली बात है after grouping का मतलब है aggregated data पे अगर हमें filtering apply करनी है तो हम use करते हैं having clause this is something important aggregated data नहीं है simple row का data है तो हम where clause apply करते हैं और aggregated data है तब हम apply करते हैं और aggregated data को filter करना है तब हम apply करते हैं having clause को examples के दूरूद देखते हैं हमारे पास again वो stationery जो हमारी shop थी जिसके अंदर pens की inventory थी उसी example को use करके हम having clause को समझेंगे तो नहीं हम पर हम ले लेते हैं और सबसे पहले हम क्या करना है अपने database का reference देदेंगे select कर लेंगे stationary shop को जब हम इसको run करते हैं तो मेरे पास stationary shop वाली table आ जाती है तो हमने क्या किया था यहाँ पे color के basis पे मैंने काम यहाँ पे किया था ग्रूब बाए कर दिया था color के basis पे हमने यहाँ पे यहाँ पे हम count कर रहे थे कि हर color के कितने pen है तो individual colors के कितने pen है उसको हमने identify किया था कैसे item unit code को count करके इस तरीके से मैंने क्या किया था यह अब तक मैंने activity perform की थी जब हम ग्रूब बाए का simple scenario discuss कर रहे थे single column scenario जब हम single column के उपर ग्रूब बाए करते उस time मैंने बताया था कि हमें simply क्या करना था कि जो मेरे पास कि ने क्या क्या था हमारे पास inventory में हमारे abc हमारे पास क्या था abc stationary shop थी इसकी inventory में क्या थे पड़े हुए थे केवल अभी के लिए simplify करने के लिए हम समझ सकते हैं इसके inventory में केवल पैंस थे और पैंस डिफरेंट कलर के थे लेट सपोस लेट सपोस इसका एक threshold होता है यहां पर कि अगर पैंस जो है वह less than 5 हो जाएंगे जब उनका count less than 5 हो जाएंगे तो इसके पास एक अलार्म आ जाए जब कुछ ऐसी condition इसके पास होती इसने एक थ्रेशोड सेट किया होता यह भी सी शॉप ने कि अगर मेरे पास कि इसी भी कलर के माली जिए ब्लू कलर के 5 पैंसे कम हो जाते हैं तो एक सिनर्यो देखा था तो ऐसे सिनर्यो में हम हैंविंग क्लॉज को यूज कर सकते हैं कैसे कर सकते हैं देख लेते हैं तो यहां पर को मैं अभी के लिए total काउंट लिख लेता हूं तो माल लीजिए मेरे पास किसी भी कलर के अगर 5 से कम पैन आए तो मैंने क्या कर दिया यहां पर having clause को यूज करूंगा अब having जैसे हमने डिसकस किया था aggregated data पर काम करता है तो यहां पर मैंने क्या किया है total count लिख लेंगे हम यहां पर and less than 5 तो जैसे ही अगर 5 से किसी भी color के pens का group का count कम होता है तो एक alert आ जाए तो यहां क्या होगा जब भी हम इस query को run कर देंगे तो अब मेरे पास alert आ गया yes green colors के pen हमारे 5 से कम हो चुके है now it is time to replenish the inventory हमें green color के pens को दुबारा फिल करना है यह important एक application होती having clause की जहां पर हम aggregate data को filter कर सकते हैं यहां पर हमने filter कर लिया हमारे पास different color के groups हमारे different groups थे on the basis of colors like red color, blue color, green color और जो हमारा group था green color के pens का वहां पर हमारे उस group में जो count था pens का वो 5 से कम हो गया है इसलिए कलर्ट आया ABC shop, stationary shop को now it is time to replenish the pens तो ऐसे examples के तुरू अपने real word example के तुरू हम समझ सकते हैं अपने having clause के application को बहुत important है having clause real word में frequently used होता है again group by जब हम use करें generally हम having clause को use करते हैं क्योंकि कुछ ना कुछ aggregate data की filtering रहती ही है data analytics में group by having aggregate functions इनकी बहुत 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 जादा application होता है इनका तो आप प्लीज खुद से भी in having clause को group by clause को aggregate functions को use करें different scenarios को solve करने की कोशिश करें मैं भी कोशिश करूँगा future में in clauses के basis पर आपको different video share करने की तो this is all about having clause अगर आपके कोई doubt है आप comment section में share करते हैं वीडियो को like कीजेगा subscribe कीजेगा इस channel को मिलते है next video में तब तक लिए thank you झाल